कि नमस्कार मैं रभी कान साफ आप लोग के सामने फिर से लेकर के आया हूं मैत क्लास जो हम लोग लास्ट तीन क्लास में पढ़ चुके है यह एलपी रेलवे का और उस जो टॉपिक है हम लोग टॉपिक वाइस टॉपिक लेकर क्या है ठेक है इस से पहले जो हम लोग करे थे उस्तवका सब हम लोग कोशन बैंग पर अधारीत कोशन किए थे और जितना भी कोशन था सारा का सारा वन बाइवन देखे थे लेकिन आज जो कलास है वो हम लोग टॉपिक पर देखेंगे की कि पर्टिकुलर एक टॉपिक पर उस तरह का обрат पर उसुत तरह का को़शन आता ह को subscribe करना मत भूलिएगा हुमारे चैनल का नाम है बिस्स पर यह स्टडी सेंटर ठीक है अब इससे जो पहले जो आपका जो तीन लेक्चर आ चुका है अलपी पे टीक है यह और भी अलपी टेक्निशन पर जितना भी है वो सारा का सारा हम लोग तीन लेक्चर लाएं है लेकिन आजका जो लेक्चर है पाटिकुलर वन सब्जेक्ट पे है वन टाप पे पे है ठीक है और वो टापिक का नाम क्या है तो वो टापिक का नाम आपका पाईपट सिस्टन है ठीक है पाईपट सिस्टन पे अधारित यह question है पात जितना भी question इस पे पूछा जाएगा जिस уюड करता है सारा का सारा one by one सिखेंगे और यह जो कोशन हम लोग देखेंगे और यह जी इस टाइप का जो concept देखते हैं तो इस टाइप का कोशन किस तरह से deal किया जाता है किस तरह से किया जाता है one by one हम लोग यहां पर देखेंगे देखें समझेगा यहां पर दो inlet pipe दिया हुआ औ और दो outlet pipe दिया हुआ है इसी के अनुसार हम लोग पढ़ेंगे ठीक है outlet pipe क्या करता है टंकी से पानी बाहर निकलता है और inlet pipe जो रहता है वो टंकी में को पानी से भरता है ठीक है मतलब टंकी को भरता है अब समझेए कि यह आपका टंकी दिया हुआ है यह टंकी जो दिया हुआ है. इस टंकी में पानी भरा हुआ. ठीक है? अब पानी भरने के लिए कहीं न कहीं inlet pipe चाहिए. अब inlet pipe कितना लगा हुआ? ए कर दो. दो inlet pipe लगा हुआ इसमें. अब दो inlet pipe लगा हुआ A और B अब दो outlet pipe लगा हुआ है. सपोस इसको लेते है COD. ठेक है? अब سमझे पाइप जो inlet पाइप है वो पानी को क्या करेगा टंकी में भरेगा लेकिन जो outlet पाइप है वो पानी को क्या करेगा टंकी से बाहर निकालेगा अब इसी से related conceptual question रहेगा कि अगर दो पाइप एक साथ connect कर देंगे एक पाइप टंकी को खाली करता है उसके अनुसार सारा comparison निकाले करेंगे फिर क्या बोलेगा कि दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितना देर में भरेगा या टंकी कितना देर में खाली होगा इस टाइप का question हमारे railway से से जितना भी competitive exam है यह पाइप एंस से question आता ही आता है ठीक है तो अभी का important क्या है कि आगामी जो हमा RRB railway railway का ALP हो गया technician हो गया NTPC हो गया अब group D हो गया जितना भी सारा question जितना भी टैप का question आता है इससे previous year का question लेकर के आये हैं और one by one concept by concept सिखेंगे कि pipe and system से किस टाइप का question जनरली पुछा जाता है ठीक है अब समझे थोड़ा सा concept इसमें बता देते हैं उसके बाद फिर one by one हम लों question करेंगे suppose pipe A जो है किसी टंकी को भर रही है pipe B जो है उसी टंकी को भर रही है मतलब pipe A और pipe B क्या करता है दोनों मिल करके इस टंकी को भर रहा है ठीक है अब यह दोनों मिल करके इस टंकी को भर रहा है अब यहाँ पर क्या लगा हुए दो टंकी दो नल लगा हुआ और दोनों नल क्या करता है इस तंकी से पानी बहार निकालता है अब इसका capacity के अनुसार कितना पानी भरेगा कितना पानी खाली होगा उसके अनुसार वो क्या करेगा या खाली होगा तो नल का capacity पे कि नल एक घंटा में कितना पानी भर रहा है नल की एक घंटा में कितना खाली कर रहा है उसके अनुसार वो जो टैंक है वो जो टंकी है भरेगा या खाली होगा one by one हम लोग देखेंगे लेकिन उससे पहले हम लोग यह देखेंगे कि यह जो class है यह class जो है वो आपका प्रहार बैच के नाम से हम लोग ले करके आए हैं इस बैच का जो है प्राइस जो है वो जादा नहीं 200 रुपीज है टेक है 200 रुपीज इस बैच का है इस 200 रुपीज के साथ हमारे साथ जूड़ सकते हैं हमारे साथ पढ़ सकते हैं वन बाई वन सिख सकते हैं कि कैसे concept बनाया जाता है आप लोग को हम guarantee के साथ देते हैं कि जब तक exam नहीं होता है तब तक one by one topic by topic आप लोग को clear करवा देंगे जब आप मेरे साथ जूड़ जाएगा लेकिन हाँ YouTube पे जो है हमारा रोज content आते रहेगा वो previous year का जितना भी सारा question ह मिस्लेनियस question मिस्लेनियस की सारा subject एक ही टाइप में question में रहेगा मतलब shift by shift जितना previous year का question आया है shift by shift जितना previous year का question पूछा गया है जिस type का question है हूँ बहुत same question आपको यहाँ पे हम explain करेंगे अगर मेरे साथ आप जोड़े रहते हैं तो आपको बहुत सारा benefit मिल सकती है ठीक है चले अब हम लोग वापस आते हैं अपना concept पे हम लोग का आज जो topic है वो क्या है हमारा जो topic है वो pipe and system है pipe and system मतलब दो नल या चार नल जो भी नल लगा रहेगा वो टंकी में भरेगा और ट question पे question में क्या पूछा है देखेगा one by one हम लोग question पढ़ेंगे one by one question हम लोग सीखेंगे ठीक है क्योंकि ये वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए हम थोड़ा जल्दी पढ़ाएंगे ठीक है और जल्दी अगर concept आपको समझ में नहीं आया तो बता देजेगा comment करके ठीक है देखेगा क्या बोला question में कि एक टंकी पानी को भरने के लिए दो pump लगे हैं मतलब एक टंकी है उसको भरने के लिए दो pipe लगाया गया ठीक है अब दो pipe लगाया गया है पहला जो pump है खाली टंकी को 8 घंटा में भरता है जबके दूसरा जो pipe है वो 10 घंटे में परता है पहला जो है Pipe A Pipe A किसी टंकी को 8 घंटा में भर दिया अब Pipe B जो है उसी टंकी को 10 घंटा में खाली कर दिया समझ माया? 8 घंटा और 10 घंटा ठीक है? खाली कर दिया नहीं, दोनों भर रहा है मतलब, कहाने का मतलब यह हुआ कि सबोर्द ये टंकी दिया हुआ है पाइप A इधर से लगा हुआ है ठीक है और पाइप B इधर से लगा हुआ है A हो गया और ये B हो गया A जो है आपका 8 गंटा में भरता है B जो है आपका 10 गंटा में भरता है 10 गंटा में भरता है तो बोला क्या है कि अगर दोनों को एक साथ खोल दिया जाए तो पानी कितना भाग पानी से भर जाएगा मतलब कितना घंटा के लिए खोल दिया जाए तो चार घंटा के लिए खोल दिया जाए ठीक है? मतब चार घंटा के लिए अगर पाइप खोल देते हैं तो पानी जो है टंकी में कितना भाग भरेगा वही पुछा है तो क्या करेंगे? दोनु का सबसे फिल एल्सियम निकालेंगे कितना आएगा? तो 40 ठीक है? एल्सियम क्यों निकालें? क्योंकि आप लोग time in work में पढ़ सुके होंगे कि जब भी हम किसी चीज का काम करेंगे तो जब तक आपको total work नहीं पता रहेगा तब तक आप उसको उस काम को खतम नहीं कर सकते हैं आपको जब तक कोई काम दिया नहीं कि इतना काम करना है जब तक पूरा काम पता नहीं होगा कि कितना काम करना है तब तक आप उस काम को पूरा नहीं कर पाईएगा है बस समझ में? कहने का मतलब यह है कि यह जो निकलेगा आपका वो total work निकलेगा क्या निकलेगा? total work निकलेगा यह आपका days दिया हुआ है और इससे जो निकलेगा आपका वो आपका efficiency निकलेगा मतलब पांच बार में यह हो गया यह चार बार में कहने का मतलब यह हुआ कि pipe A जो है टंकी को एक घंटा में पांच लिटर पानी भरेगा ठीक है? पांच लिटर पानी A भरेगा पांच लिटर और कुल 9 लिटर पानी भर दिया एक घंटा में 9 लिटर पानी भरेगा तो हमको भरना कितना था? 40 लिटर ठीक है? लेकिन यहाँ पर क्या बोला है? कि दोनों जो नल है दोनों जो टैप है उसकों 4 घंटा तक ही चालू रखे मतलब कहीं न कहीं यह दोनों नल को 4 घंटा तक चालू रखेंगे तो कुछ न कुछ न कुछ तो भरेगा ना इसमें टंकी में है ना? तो वही कितना भरा है? कितना खाली है? वही पुछा है कि टंकी में अगर 4 घंटा चालू करते हैं दोनों नल को तो कितना भाग कितना भाग पानी से भर जाएगा कितना भाग पानी से भर जाएगा तो क्या करेंगे कितना घंटा तक किये थे एक घंटा में अगर 9 लिटर पानी भर रहा है तो 4 घंटा में कितना लिटर पानी भरेगा तो 36 लिटर पानी भरेगा कि नहीं भरेगा भरेगा के नहीं भरेगा अब ये 36 लिटर पानी भर दिया भरना कितना था तो 40 लिटर था 36 लिटर जो है 40 लिटर का कितना भाग है वही पुछा है तो 36 बटा 40 ये कितना बार में जाएगा 9 बार में जाएगा ये आपका 10 बार में जाएगा अब आते हैं next question में ठीक है देखिए क्या बोला है यह थे question number two देखिएगा question number two में क्या बोला है कि दो pipe ठीक है दो pipe एक टंकी को करमसा थीन घंटा और तीन घंटा पर 45 मिनट में भर सकते हैं और तीसरा pipe पूरे टंकी को एक घंटा में खाली कर सकता है तो टंकी आधा भरी हुई है और तीनों पाइप एक साथ खोल दिये जाए तो टंकी कितने समय में खाली हो जाएगा समझेगा दो पाइप है एक पाइप जो है वो क्या कर रहा है भर रहा है दूसरा पाइप भर रहा है लेकिन तीसरा जो पाइप है ये वो खाली कर रहा है कहने का मतलब ये हुआ कि जब ये टंकी है ये टैंक है पूरा इसमें दो पाइप आड़ कर दिये इधर से और इधर से लेकिन एक जो पाइप है वो खाली कर रहा है ठीक है ये आपका A हो गया ये आपका B हो गय कितना घंटा तो तीन घंटा लगाएगा ठीक है और बी जो है को भरने में कितना घंटा लगा दिया तो तीन घंटा-फैसा मिनेट लगा दिया आब समझेगा तीन घंटा प्यता-फैस निट को गुनवर्ट करेंगे कितमे आवर में तो तालिस मिनट मतलब 3 प्लस 45 डिवाइड बाई 60 करेंगे तो ये कितना हो जाएगा 15 तीव पे तालिस चार बार में 4 तीव बार आरदू है तंकी को पूरी तंकी को एक घंटा में खाली कर देता है मतलब पाइप सी जो है पूरी तंकी को एक घंटा में खाली कर दिया अब यहाँ पे दिमाग में आगा कि सर यहाँ पे हम मैनस क्यों लिए तब मैनस इसलिए लिए क्योंकि यह खाली कर रहा है तंकी और इसमें प्लस क्या यहां पे है क्यों कि टंकी को भर रहा है ठीक है तो इस तरह हुaser भर जो महि показ सकते हैं तो यहांपे समझेगा क्या करना क्या है अगर हम यहांपे सबका LCM निकालेंगे तो क्या आएगा अ जो है कितना घंकिटा घंटम भर रहाया दिन यह आधा भरा हुआ है यहां तक, तो आधा भरा हुआ है तो आधा ना खाली है, तो आधा खाली करेगा, मतलब आधा जो खाली उसी को भरेगा, लेकिन यहां पर चेक करना क्या है, कि efficiency किसका जादा है, भरने वालक जादा है, कि खाली करने वालक जादा है, अगर खाली करने वाला के efficiency जादा होगा ना तो टंकी खाली होगा और भरने वाला के efficiency अगर जादा होगा तो टंकी भरेगा कहने का मतलब यह हुआ कि अगर तीनों का LCM निकालते हैं हम यहाँ पे तो 15 होता है यह कितना हो गया पांच बार में यह कितना जाएगा चार बार में यह आपका 15 हो ग क्या कि पाइप ए जो है एक घंटा में 5 लिटर भर दिया पाइप ए क्या किया एक घंटा में 5 लिटर भर दिया पाइप बी जो है एक घंटा में 4 लिटर भर दिया तोटल कितना लिटर भरा गया 9 लिटर लेकिन पाइप सी जो है एक ही घंटा में 15 लिटर खाली कर दिया तो 15 लिटर अगर खाली कर देंगे तो कितना एक्स्ट्रा चला जाएगा छे लिटर पानी एक्स्ट्रा जाएगा ना तो छे लिटर पानी कौन सा जाएगा यह जो आधा भरा हुआ वही ला खाली होगा समझ माया हा न तो क्या करेंगे आधा भरा हुआ तो आधा खाली होगा मतलब 15 लिटर पूरा कैपेसिटी है इसको अगर आधा कर देते हैं तो 7.5 लिटर होगा 7.5 लिटर कौन भर रहा है यहाँ पे तीनों मिल करके भरेगा तो जो लास्ट वला है वो खाली कर रहा है तो एक्स्ट्रा कितना खाली कर रहा है 6 लिटर एक घंटा में खाली हो जा रहा है तो 6 लिटर एक घंटा में खाली होगा तो कितना होगा तो 60 एकम 60 हो गया बच गया 15 बटा 60 गुना 100 सोरी 60 जो मिनट में कनवर्ट करेंगे ति कितना हो गया आपका एक घंटा पंदरा मिनट हुआ एक घंटा पंदरा मिनट आपका answer आगया समझ माया मतलब आधी टंकी को खाली करने में एक घंटा पंदरा मिनट लगेगा अगर आपको इस वीडियो पसंद आता है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन को दबा के रखेएगा क्यों क्योंकि अगर नेक्स्ट वीडियो जब भी हम डाले तो सबसे पहले आप उसको देखें ठीक है क्योंकि अभी एक्जाम का दौर चल रहा है एक्जाम में किस टैप का कोशन कब आजा पता नहीं चलेगा इसलिए सारा one by one concept by concept हम लोग सिखेंगे कि किस टैप का कोशन आता है किस टैप का कोशन नहीं आता है ठीक है one by one question bank के थुरू सिखेंगे question bank जितना भी सारा previous year का question है सारा देखेंगे उसके बाद फिर उसको करेंगे one by one करेंगे देखेंगे समझेंगे फिर उसको करेंगे देखेंगे दो तरह का student होते एक जो है पुरा पुरा मेहनत कर रहे हैं और एक जो है जो सिर्फ exam के oriented question रहता है और जो पूरा मेहनत करता है वो पूरा पढ़ लेता है उधर का भी पढ़ लिया इधर का पढ़ लिया खहीं वो छूट ना जाए तो उसको पकड़ने के चक्कर में न ये question छूट जाएगा आपका समझ में आ रहा है तो कहने का मतलब ये है कि previous year का जितना question है railway का सारा question देख लेंगे ALP में जिस type का question पूछा है सारा question देख लेंगे सिर्फ उसी pattern को follow करेंगे और उसी pattern को solve करेंगे 100% कहता हूं कारेंटी के साथ आपका result होगा आई बस समुझ में तो करेंगे और जो आपको जरूरत है करना वह नहीं जो ज़रूरत नहीं गाई बस समझ में तो sab नहीं पढ़ना है selected पढ़िये इस अलेक्टेट पढ़िएगा तो selection होगा selected नहीं पढ़िये तो फिर वही हाल होगा जो आपका भी है अई बस समझ में क्योंकि वेकेंट्सी सिर्फ कम है बहुत कम है इस बार तो समझ यह जो स्मार्ट वर्क करेगा ना उसी का सेलेक्शन होगा तो आप लोग को मेहिनत कम करना पड़े इसके लिए हम one by one और shift by shift हम question लेकर करके आये हैं ठीक है तो वो कब सिखिएगा कब पता चलेगा तो उसके लिए आपको चैनल को सबस्क्राइब करना पड़ेगा ना जब चैनल को सबस्क्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबा के रखिएगा तभी आपको पता चलेगा कि अगला वीडियो आपको पता चल गया कि अगला वीडियो हम डालें आपको सबसे पहले notification मिलेगा कि ये वीडियो आ चुका है previous year का सारा question है कर लेते हैं रोज का एक घंटा दीजिए 45 दिन में 45 घंटा समय दीजिएगा ना तो एक दिन में अगर हम 20 भी question करवाते हैं concept wise सारा previous year का तो 45 को 20 से गुना कर लेजिएगा 900 question होता है 900 question बहुत है 900 question में सिर्फ आपको कितना question आएगा 20 से 25 question तो select नहीं होगा उसमें से तो चीजों को समझिए तरीका समझिए आसान लगेगा नहीं तो वही question आपको hard लगेगा चले फिर से start करते हैं अगला question बोला है एक नल पानी के किसी टंकी को मतलब टैंग को 50 मिनट में भर सकता है और दूसरा नल जो है भरे हुए टैंग क को 75 मिनट में खाली कर सकता है अधि दोनों नल एक साथ खोल दिये जाए तो आधा भाग भरा हुआ टैंक कितने समय में पूरा भर जाएगा सेम कंसिप्ट था अभी हाँ पर समझेगा यह टैंक दिया हुआ है आधा भरा हुआ ओल्रेडी उसमें क्या था खाली करना था अभ ना? चलिए. कितना नल यूज किया गया इसमें? तो दो तरह कर नल यूज किया गया है कतना मिनट में तो 50 मिनट में उसी बाद बी जो है 맞ता दूसरे जो नल है वह टंकी को बी जो है वह 75 मिनट में खाली कर दे रहा है 75 मिनट में खाली कर दे रहा है अगर दोनों कैल्सियम निकालते हैं कितना आता है 150 अब ये 150 क्या हो गया ये टोटल टंकी का कैपेसिटी हो गया हम इसको समझ लिए कि पूरा अगर भर देंगे तो 150 लिटर पानी लेगा पूरा भर दिए तो कितना पानी ले लेगा 150 लिटर पानी ले लेगा अब देखेंगे कि नल ए जो है एक घंटा में कितना भरता है और नल बी जो है एक घंटा में कितना लिटर खाली करता है तो नल ए जो है एक घंटा में 3 लिटर भर दिया और नल बी गंटा में 2 लिटर खाली कर दिया समझ माया लेकिन यहाँ पर समझना यह है कि टंकी जो है आधा पहले से भरा हुआ था तो कितना खाली रहेगा तो अगर आधा भरा हुआ है तो आधा कर दिंगे तो 75 लिटर बचेगा यह 75 लिटर ना खाली रहेगा तो यही 75 लिटर को हमको भरना है पुछा क्या है तो यही भरने के लिए हमको कितना समय लगेगा यही टाइंग को कितने समय में पूरा भर दिया जा सकता है कितना समय लगेगा इसको भरने में तो यह हो गया 75 अब यह समझे यह भर रहा है ये खाली कर रहा है मतलब 3 लिटर भर दिए घंटा में और 2 लिटर खाली कर दिए तो कितना लिटर भरा हुआ है एक लिटर भरा हुआ है ना टंकी में तो एक लिटर एक घंटा में भरता है तो 75 लिटर कितना घंट में भरेगा, 75 मिनट में भरेगा कि नहीं भरेगा, क्यों लिए रिर मिनट? चाहिए, तो यह हो जाएगा, 75 मिनट, समझ माया, किलर हुआ, है यह न? अगर अच्छा लगता है, तो चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा, आप फिर से बोल रहे हैं और बेल आइकन को जरूर दबा दिजेगा ठीक है और यह जो हम आपके लिए लाएं हैं यह आपका डिमू क्लास है प्रहार बैच का ठीक है अगर कुश्चन अगर अच्छा लगता है तो आगे चल करके हम लोग यह हफ्ता न तो आपका मार्च में य और उस बैच का फाइदा उठा सकते हैं क्योंकि ज्यादा एमांट नहीं दिये हैं ज्यादा एमांट इसमें नहीं लगा रहे हैं तो वन बाई वान उसमें कंसेप्ट बाई कंसेप्ट हम आप लोग को सिखाएंगे ठीक है चलिए बाते हैं दो नल जो है क्रमसर 10 और 12 घंट को खाली कर सकता है एक सातीनों नल को टंकी के साथ जोड़ देंगे ना तो 20 घंटा में पानी भर जाएगा ठेक हैं तो टंकी का चमता गेलं में पुछा है समझ यहाँ पे समझेगा यह टंकी है एक नल इधर से लगा हुआ है एक नल इधर से लगा हुआ, भरा हुआ है, ये भरा है, ये खाली कर रहा है, ठीक है, समझ माया, एक नल जो है, उधर से, एक नल नीचे से खाली कर रहा है, कौन कोटा, इसको समझ लिए A, इसको समझ लिए B, इसको समझ लिए C, ठीक है, A जो है, 10 घंटा लगाता है, B 12 घंट में पूरा खाली करता है, ठीक है? अब यहां पे समझीए, अगर हम तीनों को साथ में जोड़ दे मतलब भरने वाला दो पाइप एर एक खाली करने वाला पाइप को तो टंकी जो है वो 20 घंटा में भर सकते हैं भर रहे हैं, खाली नहीं हो रहा है भर रहें ठेक है तो करना क्या है देखिए A जो है 10 घंटा लगा दिया B जो है कितना घंटा 12 घंटा लगा दिया A प्लस B माइनस C जो है वो कितना घंटा लगा देता है भरने में तो B घंटा लगा देता है 20 घंटा लगा देता है भरदी में अब यहांपे धियान आएगा सर कि हम मैनस क्यों लिखे है ना तो मैनस इसलिए लिखे क्योंकि यह दोनों भर रहा है और यह खाली कर रहा है तो खाली करना मतलब क्या मैनस आए बस समझ में किलर हुआ है ना चले अब आते हैं पे तीनों का L CAS हम निकाल देंगे कितना हो गया 60 ये 6 बार में ये 5, ये 3 ठीक है मतलब A PLUS B माइनस C बराबर 3 होता है A आर B को जोडेंगे तो 11 माइनस C बराबर कितना हो गया 3 माइनस C बराबर कितना हो गया तो माइनस 8 होगा हाँ या ना ये cancel हो गया हुआ ना समझ माया clear हुआ ना अब देखे C जो है वो एक घंटा में 8 लिटर पानी खाली करता है कितना लिटर 8 लिटर पानी खाली करता है C लेकिन यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि जो निकासिप वाला नल है जो पानी निकाल रहा है वो एक घंटा में 80 गैलन पानी खाली करता है गैलन में कितना तो 80 गैलन और लिटर में कितना 8 लिटर तो हम यहाँ compare करेंगे कि 8 लिटर को हम 80 गैलन कह सकते हैं तो total capacity कितना था तो 60 लिटर था तो 60 liter को हम कितना कह सकते हैं तो 60 liter को कह सकते हैं गुना साथ ये कट गया 10 बार में तो 600 gallon होगा होगा की नहीं होगा तो 600 gallon इसका capacity होगा किसका तो इस tanky का 600 gallon capacity होगा ठीक है? किलिर हो जाएगा? समझ मा आ गया? नो टाउन कर लिजेगा? ठीक है? आई बस समझ में? हाँ चलिए, next question करते है question number 5 देखिए question number 5 में क्या बोला है 2 pipe PQ तो एक खाले टंकी को क्रमसा 25 और 20 घंटे में भढ़ सकते हैं आर अकेला इसको 50 घंटा में खाली कर सकता है पहले 2 pipe PQ को खोला जाता है 8 घंटे के बाद आर को खोला जाता है तो टंकी को पूरा भढ़ने में कितना समय लगेगा मतलब समझ ये 2 pipe है एक तिसरा pipe क्या है? खाली करने वाला 2 pipe को दोड़ दिया तिसरा pipe खाली करने वाला भी जोड़ दिया अब क्या किया? कि सबसे पहले जो भरता है उसको start कर दिया जो भर रह उसको start कर दिया उसके बाद 8 घंटे बाद जो खाली करता है उसको भी connect कर दिया साथ में अब क्या बोला है? कि पूरा जो टंकी है वो कितना घंटा में भरेगा किक है समझें चलिए देखिएगा P यहाँ पे दिया क्या है तो P Q R P जो है कितना घंटा तो 25 घंटा लेता है Q जो है 20 घंटा लेता है और R जो है कितना घंटा हम खाली करता है तो 50 घंटा में खाली कर दिया अब तीनों का अगर LC हम निकालेंगे तो कितना आएगा तो 100 आएगा की नहीं आएगा बताइए 100 आएगा की नहीं आएगा अब 100 आएगा तो 100 बटा 25 कितना हो गया 4 100 बटा 20 कितना हो गया 5 100 बटा 50 कितना हो गया 2 कि अपका efficiency निकल गया capacity निकल गया एक घंटा का चमता निकल गया अब एक घंटा का चमता निकला मतलब पी जो है घंटा में अब यहाँ पर समझे पी और क्यूं को पी और क्यूं को आठ घंटे तक आठ घंटे तक खोला गया आठ घंटे तक उसको खोल के रखेंगे ठेक है अब समझे कि पी और क्यूं एक घंटा में कितना लिटर पानी भर रहा है तो पी और क्यूं चार प्लस पांच कितना हो गया न ना तो जब 9 लिटर एक घंटा में पानी भर दिया तो 8 घंटा में कितना पानी भर देगा तो 8 गोना 9 करेंगे तो कितना आ गया 72 लिटर पानी हुआ कि नहीं हुआ 72 लिटर पानी भर दिया 8 घंटा में तो बच गया कितना तो यहां पर 72 से मैनस करेंगे कितना बच गया 18 लिटर पानी बचा की नहीं बचा अब 18 लिटर पानी जो है वो तीनों मिल करके भरेंगे मतलब 2 भरने वाला और 1 खाली करने वाला सात में करनेट कर दिये दो भरने वाला गंटland में नऊली लिटर भर दिया एक खाली करने वाला जू है एक घंटा में दो लिटर तो यहां पे दिया हुआ है अठाइस लिटर पानी भरने में कितना घंटा लगेगा, तो अठाइस बटा साथ करेंगे, कितना हो गया चार, अब तो एंसर आया नहीं, चार आया नहीं, समझी ये बोला क्या है, पूरा समय कितना लगेगा भरने में, तो पहले तो आठ घंटा काम कर चुका है, पहले तो 8 घंटा तक motor चला हुआ है, 8 घंटा यह हुगया, 4 घंटा यह हुगया, कितना घंटा हुगया, डोनों मिला करके, 12 घंटा हुआ की नहीं हुआ, बताए, हाँ या न, टेक है, तो दोखिए, चीजों को समझेगा, तो असान लगेगा बहुत इजी है यह मैथ ठीक है यही question आप नहीं समझ में आया बनानी बठिएगा तो बहुत hard लगेगा कुछ नहीं है इसमें ठीक है आपको असानी से एक number देखे जाएगा अगर concept आपको समझ में आ गया तो ठीक है question number 6 देखते है question number 6 में क्या बोला देखिए question number 6 में बोला है कि 3 pipe है A B C 30 गंटा 40 गंटा 60 गंटा में भर सकते है तीनो pipe 30 गंटा 40 और 60 गंटा में भर सकता है इन तीनो pipe A और B ठीक है A जो है B और C एक ही दिन में ठीक है A, B और C एक ही दिन में क्रमसा 7 बजे, 8 बजी और 10 बजे खोला जाता है ठीक है? अब सबसे पहले इसके लिए घड़ी देखना पड़ेगा तो घड़ी बना देते हैं ठीक है? यह हो गया आपका समय ठीक है? यह आपका समय हो गया यह 12 हो गया, यह 6 हो गया इधर कितना बज़ता है? 9 इधर बजेगा 3, यह हो गया ठीक है? 1, 2, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, हुआ ना? हुआ की नहीं हुआ? अब चली इसमें सुई लगाएगे, ठीक है? घड़ी का सुई, क्या है? पहला जो सुई है, वो 7 बज़े लगता है मतलब पहला जो नल है, वो 7 बज़े खुलते हैं यह नल 7 बज़े खुल गया दूसरा जो नल है, वो 8 बज़े खुलता है कितना बज़े? तो 8 बज़े नल भी जो है, 8 बज़े खुला खुला के नहीं खुला फिर नल सी जो है कितना बजे कर दिया नल सी जो है आपका 10 बजे है कितना बजे है तो 10 बजे है तो इसको हम 10 बजे कर दिए हुआ कि नहीं हुआ अब यहां पर Start करते हैं कि देखिए समझेगा, 7, 8, 9 7, 8, 10 7 बजे उसके बाद फिर आठ बजे फिर आपका दस बजे दस बजे है ना साथ बजे आठ बजे दस बजे है है की नहीं है अब चलिए साथ बजे आठ बजे सबसे पहले टोटल वर्क निकालते हैं टोटल पानी निकालते हैं के टंकिये में टोटल पानी कितना आएगा फिर यहाँ पे आएंगे ठीक है तो सबसे पहले देखिएगा A का जो वेल्यू दिया हुआ कितना दिया है A का दिया है 30 B का दिया हुआ है कितना 40 और C का दिया है 60 तीनों का जब L से हम निकालेंगे तो 120 हो जाएगा इसका Efficiency 4, 3, 2 होगा कि नहीं होगा मतलब A जो है एक घंटा में 4 लिटर पानी भर रहा है B एक घंटा में 3 लिटर पानी भर रहा है C ए घंटा में 2 लिटर पानी भर रहा है कि नहीं भर रहा है बताईगा हा या ना समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है अब यहाँ पे समझे क् साथ बजे श्टार्ट कर दिये तो 7-8 बजे के बीच में कितना लिटर पानी भर देगा 4 लिटर भरेगा न एक घंटा में हाँ या न आई बस समझ में यहां पे आपका A श्टार्ट हो गया अब यहाँ पे समझेगा यहाँ पे A प्लस B दोनों स्टार्ट होगा क्या क्या स्टार्ट होगा A प्लस B क्यों इसको तो बंद नहीं न किये है एक को बंद किये नहीं किये है तो जब बंद नहीं किये तो यह स्टार्ट ही रहेगा कौन आए जागा इसके साथ तो B आजाएग में 7 लिटर पानी भर रहे हैं तो 8 से 10 के बीच में कितना लिटर पानी भरेगा तो 14 लिटर पानी भरेगा कि नी भरेगा बता देजे भरेगा ठेक है अब यहाँ पर समझे कि 7 से लेकर के 10 के बीच में टोटल कितना लिटर पानी भरा गया तो दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो गया आपका 18 लिटर पानी हुआ कि नहीं हुआ 14 प्लस 4 18 लिटर पानी हुआ कि नहीं हुआ अब ये 18 लिटर पानी 10 बजे तक भरा गया ठेक है क्यों 10 बजे के बाद A, B और C तीनों ना आ जाएगा समझ महा रहा कि नहीं आ रहा है हाँ, तो चलिए A, B, C, T, तीनों आ गया क्या बोला यहां पे 18 लिटर अगर पानी भर दिये यहां पे तो अगर मैनस करेंगे तो 102 लिटर पानी बच्चा हुआ कि नहीं बच्चा हुआ टंकी में ये 102 लिटर पानी यहां टंकी में बच्चा है कि नहीं बच्चा बताईए ठीक है अब ये 102 लिटर पानी कौन भरेगा ये तीनों मिलकर के भरेगा कि नहीं भरेगा कितना बज़े से तो 10 बज़े से भरेंगे कि नहीं भरेंगे अब कितना समय लगेगा वो देखेंगे ठीक है चले 102 लीटर है 102 लीटर है 4 37 और कितना होगे 2 9 एक घंट में दोनों में तीनों मिल करके 9 लीटर पानी भान रहें कितना तो 9 लीटर तो यह हो जागा अगर 10 से करते 90 बारा ग्यारा करते हैं मतलब 11 घंटा ग्यारा ग्यारा घंटा 99 तीन बटा 9 वह 11 पूरनांग 3 बार 9 अब इसको मिनट में कनवर्ट करेंगे मतलब 11 अवर 3 बार 9 इंटू 60 कर दिये 3 तीन जा 9 यह कट गया पूरा का पूरा इसको करेंगे ते आपका 20 बार में जागा होगा होगा ना मतलब 11 आवर 20 मिनट समय लगा 11 आवर 20 मिनट समय लगा कब से 10 बजे के बाद 10 बजे के बाद 11 घंटा काउंट करते दिखेगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा ग्यारा कहां पे आया? नौ बजी तक आया? ग्यारा घंटा बीस मिनट बोला है तो ग्यारा घंटा बीस मिनट कब बजएगा? नौ बज के बीस मिनट में तो ये हो गया आपका answer 9 बच के 20 मेट में पूरा टंकी भर जाएगा समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है किलर हो रहा है कि नहीं हो रहा है देखिए चीजों को समझेगा तो बहुत असान लगेगा बार बार हम ये बात को repeat कर रहे हैं लाश तक बने रहे हैं चीज मतलब वो question समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है वो आप पर depend कर रहा है ठीक है कि कौन सा concept हमको समझ में आ रहा है कौन सा concept हमको नहीं समझ में आ रहा है ठीक है तो उसको करने के लिए आपको practice करना पड़ेगा घर पी बहुत ज़ादा practice करना पड़ेगा अगर आप practice कर तुके हैं तो आप इस type का question असानी से बना सकते हैं असानी से बन जाएगा ठीक है? चले अब आते हैं next question में अगला question में क्या बोला है? तीन pipe A, B, C एक साथ खोल दिये जाने पर ये खाली टंकी को तीस बटा साथ घंटे में भर सकते हैं मतलब तीनों pipe बोला है na A प्लस B प्लस C जो है वो तीस बटा साथ घंटा में भर दिया भर दिया है यहाँ पे देखिएगा यहाँ आप पे दियान दिजेगा A और B भरने वाला pipe है मतलब यह दोनों भर रहा है जबकि C जो है खाली करने वाला pipe है जब यह खाली करेगा ना तो इसको हम माइनस लेंगी किलियर हुआ समझ माय की नहीं आया ठेक है A प्लस B माइनस C यह हो गया अब क्या बोला आगे देखिए pipe A tank को 15 गंटा में भर दिया pipe C 12 गंटा में खाली कर सकता है मतलब pipe A जो है वो क्या किया 15 गंटा में भर दिया और pipe C जो है वो 12 गंटा में खाली कर सकता है तो pipe B उस tanky को कितना गंटा में भर देगा अकेले असान है ठेक है सबसे पहला step क्या होगा सबसे पहला step LCM निकालना है तीनों का LCM कितना होगा ठीक है चले one by one हम लोग करते है concept by concept 30 बटा 7 हो गया उसके बाद A का जो value दिया है कितना दिया हुआ है A जो है 15 घंटा दिया हुआ है और C जो खाली कितना घंटा में कर रहा है मतलब खाली कर रहा है क्या माइनस करेंगे इसको तो ये 12 घंटा में पुरा का पुरा टंकी को खाली कर दे रहा है अब LCM क्या निकलेगा तो उपर का term लेना है समझ माया जब उपर का term लेंगे तो कितना LCM आएगा 60 ये दो बार में करेंगे तो साथ दुना 14 होगा कि नहीं होगा 32 साट ना होता है तो नीचे से गुना कर देंगे 14 हो गया अब यहाँ पर आ गया 15 जो के साथ 12 पचेस साथ हो गया अब क्या आप भोला है B अकेले अब यहाँ पर समझेगा A जो है एक घंटा में 4 लिटर पानी भर दिया यहाँ यहाँ पर देखे A प्लस B माइनस C 14 हो रहा है हो रहा है ना इसका Efficiency 3 हो का A प्लस B माइनस C बरावर 14 A का जो वेल्यू दिया है 4 दिया हुआ है A का वेल्यू 4 प्लस यहाँ पर देदिया आपका B माइनस C का वेल्यू कितना आपका 5 है माइनस 5 Is equal to 14 होगा हाँ या ना अब इसको calculate करेंगे तो B का Efficiency निकलेगा के निकलेगा निकलेगा तो क्या करेंगे आपके देखे यह दोनों को add कर दिये तो माइनस 1 उधर जाके चला जाएगा तो B बराबर क्या हो गया 15 हुआ की नहीं हुआ मतलब एक घंटा में B जो है 15 लिटर पानी भर देगा तो भरना कितना है भाईया 60 लिटर भरना है तो 60 लिटर भरना है कितना तो एक घंटा में जब 15 लिटर पानी भरेगा तो साट लिटर पानी कितना घंटा में भरेगा भाई साब तो चार घंटा में भर जाएगा समझ माँ गया, क्लियर हो गया चलिए, अब आते हैं नेक्स्ट कोश्चन में अगला कोश्चन क्या बोला है, उसको देखते हैं, ठीक है आज हम लोग 10 कोश्चन देखेंगे, बाकी का अगला वीडियो में देखेंगे क्या पूछता है, क्या नहीं पूछता है, ठीक है न, चलिए यहाँ पे देखें, क्या बोला है पाइप A और B टंकी को भरने वाला है, ठीक है जबकि पाइप C जो है टंकी को खाली करने वाला है पाइप A और B टंकी को करमसा 72 हो गया, 90 हो गया मतलब 72 मिनट और 90 मिनट में भर सकते हैं जबकि तीनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी 2 घंटे में भर जाती है पाइप A और B को 12 मिनट तक खोल दिया जाता है ठीक है, फिर उन्हें बंद करके पाइप C को खोला जाता है तो टंकी कितने घंटे में या कितने समय में खाली हो जाएगा वही पुछा है, सेम है, कुश्चन घुमा दिया, कंसिप्ट सेम है क्या है, देखिए, इसते पहले जो कुश्चन किये, सेम है यहाँ पे दिया है कितना, A का दिया है 72 मिनट B का दिया है 90 मिनट और यहाँ पे क्या बोला, तीनों का, मतलब A प्लस B माइनस C यहाँ पे दिखेगा, यह हो गया, साथ खोले तो मतलब जब तीनों पाइप को एक साथ खोल दीए तो टंकी दो घंटा में भर जाता है दो घंटा में भर जाता है दो घंटा लगाया, यह आपका मिनट में है जब दो घंटा लगाएगा तो 120 मिनट होगा अई बस समझ में, two hour को हम क्या लिखेंगे 120 मिनाट लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे वहीं यहाँ पर लिख देंगे अब तीनों का LCM निकालते हैं LCM निकालेंगे कितना 360 आएगा कैसे आएगा भाई साब तो 360 देखें क्या करेंगे इसको अगर करते हैं तोड़ करके लिखते हैं तो 15 को अगर 8 से गुना करेंगे तो 120 होगा ना अब यहाँ पर देखे 120, 90 और 72 दिया हुआ है तो इसमें 15 है और यहाँ पर 8 है है की नहीं है 15 और 8 है इसमें 120 में अब इसमें चेक करना की क्या नहीं है तो 15 के कितना का टेबल में आता है तो 6 का टेबल में ठीक है तो 15, 90 6 बार में आता है मतलब उसमें क्या है तो 2 है 2 किसमी भी है तो 8 में है क्या नहीं है तो 3 नहीं है तो इसमें अगर 3 मल्टिप्लाइ करेंगे तो पुरा पुरा हो जाएगा होगा कि नहीं होगा तो 12-3 क्या आ जाएगा 36 क्योंकि 72 जो है इस दोनों में मिला करके करेंगे तो बहतर आएगा ठीक है तो 360 LCM हो गया इसका आप नॉर्मल तरीका से भी निकाल सकते हैं जब हम LCM एच्छे आप पढ़ाएंगे तो आपको सौट ट्रिक बता देंगे कि क्या इसमें होता है ठीक है आने वाला समय में सारा क्लास आपको YouTube पर ही मिलेगा ठीक है सारा जितना भी conceptual क्लास है सब YouTube पर मिलेगा बैच बैच जो स्टार्ट होगा वो आप पर डिपेंड करेगा कि आप लोग में अडिशन लीजिएगा कि नहीं लीजिएगा तब ही हम लोग बैच स्टार्ट करेंगे अधरवाज हम इसी तरह कोशन बैंक लेकर क्याएंगे YouTube पर सारा का सारा जितना भी प्रिवेस येर का कोशन है सब वन बाइवन करवा देंगे ठीक है चले अब इसको करते हैं किता बार में जाएगा ये पांच बार में जाएगा ये किता बार में चार बार में गया ये किता बार में जाएगा तो बारत ये 36 तीस तीन बार में जाएगा जाएगा कि नहीं जाएगा चले अब आते हैं यहाँ पे खोला जाता है फिर उसको बंद कर देंगे तो ये जो C जो है उसको खोलेंगे então समझे Remember C क्या कर रहा है खाली कर रहा है C क्या कर रहा है यहां पर तो खाली कर रहा है तो सबसे पहले C का efficiency निकालेंगे नदू आ hier प्रवस B माइनस C बराबर कितना दिया है 3 दिया है 5 प्लस 4 मैनस C बराबर कितना 3 हो गया तो पांच अच चार नौ नौ में सूधर जाएगा 6 मतलब C का जो value आ गया कितना आ गया 6 आया कि ने आया 6 आया कि ने आया अब स्टार्ट करते हैं यहां पर कितना दिर के लिए दोनों को 12 मिनट के लिए खूल जाता है मतलब 5 प्लस 4 जो हो जाएगा 9 इंटू 12 करेंगे तो कितना आएगा 108 आएगा कि नहीं आएगा आएगा ना तो 108 लिटर पानी भर गया अब क्या किया इसको बंद कर दी तो टंकी म 12 मिनट के लिए खूलेंगे तो 108 लिटर पानी भर गया अब दोनों नल को बंद कर दीए अब किसरा नल को खोल दीए तो कितना मिनट में भरेगा तो यह जो है खाली करने वाला जो नल है एग घंटा में कितना लिटर पानी खाली कर रहा है तो 6 लिटर पानी खाली कर रहा है तो 108 लिटर को कितना दिन में देरी में खाली कर देगा तो 108 108 बटा 6 करेंगे तो 6 कम 6 48, 8.48 18 बार में हो जाएगा आपका इंसर कुन सा है? 18 समझ माया? ठेक है? चले, आज का अगला question देखते हैं क्या पुछा उसमें? इसके बाद 1 by 1 फिर से देखेंगे ठेक है? चले, क्या बोला? दो पाइप ये और भी टंकी को क्रमा सा 12,5 गंटा में और 25 गंटा में भर सकते हैं पाइप को एक साथ खोल दिया गया है और पाया गया है कि तली में रिशाव के कारण टंकी भरने में एक घंटा 40 मिनट का समय अधीक लगा यदि टंकी पूरी तरह भर गई तो अकेले रिशाव से टंकी का 70% हिसा कितने समय में खाली कर देगा मतलब 70% जो हिसा है वो कितने समय में खाली करेगा वही पुछा है इसमें ठीक है? चले आते हैं ए जो है आपका भर रहा है ए इसको फ्रेक्शन को चेंज करने के बारा दूना 24 रेक पचीस मतलब 25 बटा 2 घंटा में भर दिया बी जो है ये 25 घंटा में भर दिया ठीक है? अब समझे बोला क्या है कि जब 3 को 7 में जोड देंगे ना तो 1 घंटा 40 मिनट अधिक समय लगेगा करने का मतलब ये टंकी है ठीक है? अब इसमें भर रहे हैं दोनों पैप से भर रहे हैं भर रहे हमको पता ही नहीं है कि यहां से यहां पे छेद है रिसाव हो रहा है तब रिसाव के करन जो हुआ वो 1 घंटा 40 मिनट जादा समय लग गया उसमें समझ माया? तो वही पुछा है कि अगर खली रिसाव रहता सिर्फ रिसाव रहता तो टंकी कितना घंटा में खाली होता वही पुछा है बतलब रिसाव के कारण टंकी का 70% कितना समय में खाली होगा वही पुछा है ठीक है? चलिए समझ ये करना कहा तीसरा क्यों नहीं ले रहे है? इसलिए नहीं ले रहे है कि क्या बोला है? कि रिसाव के कारण 1 घंटा 40 मिनट अधीक लग रहा है कब? जब दोनों का जोड़ेंगे तब ना लगेगा अधीक ठीक है? तो सबसे पहले दोनों का निकालते है 25 हो गया ये 2 हो जागार ये 1 हो जागा 3 होगा मतलब दोनों मिल करके 1 घंटा में कितना लिटर? 3 लिटर ठीक है? दोनों मिल करके 1 घंटा में 3 लिटर पानी खाली मतलब भर देते हैं तो पचीस लिटर पानी भरने में कितना समय लगेगा तो पचीस बटा तीन करेंगे की नहीं करेंगे तो ये पचीस बटा तीन क्या हो गया ये प्लस बी का हुआ अई भस समझ में तो पचीस बटा तीन ये लोग 25 बटा 3 में यह लोग क्या करेगा खाली कर देगा भर देगा पूरा का पूरा टंकी को अब क्या हुआ इसमें रिशाव हो गया क्या रिशाव हुआ तो A प्लस B माइनस C रिशाव हुआ अब यह रिशाव के कारण यह जो है 25 बटा 3 प्लस प्लस क्यों एक घंटा 40 मिनट को प्रेक्शन में कैसे लिखेंगे तो 1 आवर 40 मिनट इवाइड बाइड बाइड 60 करते हैं ये 3 हो गया 3 एकम 3 अदो 5 बटा 3 मतलब इसमें हम 5 बटा 3 जोड देंगे क्यों अधीक लगा ना इतना घंटा और अधीक लगा रिसाव के कारण अगर रिसाव नहीं रहता तो इतना घंटा में भरता रिसाव है इसके वजेसे इतना घंटा और लगा तुसको तोड़ेंगे तो यो गया 30 बटा 3 यह हो जाएगा आपका 30 बटा 3 कितना हो गया 10 मतलब रिसाव के कारण वो 10 घंटा में भर देगा पानी को तो अकेले रिसाओ टंकी को कितना घंटा में खाली कर देगा अब समझी दोनों मिल करके ये हो गया आपका कितना पचीस ये तीनों मिल करके दस घंटा में तो दोनों का अगर LC हम निकालते हम यहाँ पे मतलब कहने का मतलब यह हुआ यहाँ पर calculate कर देते हैं चले इसी में करते हैं यह समझ में आया यह आपको हम calculate कियें तो कितना निकला 10 निकला ना पूरा का पूरा इधर 25 बटर 3 है दोनों केल से हम निकालेंगे न हम तो 50 आएगा यह 50 हो गया तो 50, 25 दोना 50 दो दोतिया 6 हो गया यहाँ पर अर यह हो जागा 10 पचे 50 होगा कि नहीं होगा अब यहाँ पर ध्यान दीजेगा कि अगर हम 6 मतलब A और B उस नल को मतलब उस टंकी को 6 घंटा में भर दिया और तीनों मिल करके वो 5 घंटा में भर रहा है ठीक है भर रहा है खाली नहीं हो रहा है यहाँ पर दिखेगा अधीक समय लगता है मतलब रिसाओ के कारण क्यों एक साथ खोल दिया जाता है तो पाया गया की तल के रिसाओ के कारण टंकी भरने में अगर बोलता खाली होने में तो यहाँ पर minus लेते हैं समझ माया की नहीं आया अब यहाँ पर देखेगा A plus B दिया हुआ A plus B minus C बराबर 5 A plus B का value दिया है 6 minus C बराबर 5 तो C बराबर 1 होगा की नहीं होगा मतलब एक गंटा में एक लिटर पानी निकल रहा है रिसाओ के कारण समझ माया तो 50 लिटर पानी कितना घंटा में खाली होगा तो 50 बटा एक करेंगी तो कितना आजाएगा 50 आवर आगा की नहीं आएगा 50 घंटा 50 घंटा की लगेगा की नहीं लगेगा तो यह आपका कौन सा option हो गया option number 4 समझ माया गया की नहीं आया clear हुआ ठेक है चलिए अब next question करते है question number 10 यह आज का अंतिम question है ठेक है उसके बाद फिर अगली बार फिर से लेकर के आएंगे नया topic नया question अगर वैसा अगर comment कीजेगा इस से related question और लेकर के आएंगे फिर उसमें देखेंगे ठेक है अगर नया question इस से related और question चाहिए आप लोग को एक class और चाहिए तो बता देजिएगा comment करके की sir एक class और कर देजिए इसका तो हम एक class और record करके आप लोग को send करेंगे ठेक है आप लोड कर देंगे एक बार फिर से उसमें आप देख सकते हैं समझ माया की नहीं आया ठेक है चले अब आते हैं यहाँ पे बोला क्या तीन नल है A B C लगाया गया यह टंकी को क्रमसर 10 20 और 25 घंटा में भर सकते हैं शुरू में तीनों नल एक साथ खोल दिये जाते हैं दो घंटे के बाद C को बंद कर दिया जाता है और A और B को चालू रखा जाता है फिर चार घंटे के बाद नल B को बंद कर दिया जाता है तो सिस तंकी को नल A द्वारा अकेले भरा जाता है नल A द्वारा कारी का कितना प्रतिसत कितना प्रतिसत किया गया नल A जो है पूरा वर्क का कितना प्रतिसद भाग अकेले करता है लाश्ट का पुछा है बच गया सू समझ माया ना चले अब आते हैं पर one by one देखते हैं क्या पुछा है बोला क्या है A, B और C तिन न लगा हुआ है कौन-कौन सा ये 10 हो गया, ये 20 हो गया, ये 25 हो गया ना 25 हो गया तीनों को अगर LC हम निकालेंगे तो 100 हो जाएगा होगा ना, समझ माया अब ये हो जाएगा आपका 10 ये हो गया आपका 5 ये आपका हो गया 2 हुआ, समझ माया अब क्या बोला यहाँ पर दिहां से पढ़िएगा तीनो नल में मतलब सुरू में तीनो नल को एक साथ खोले जाते हैं अब समझे पाइप ए जो है किसी इस टंकी को भरने में 10 गंटा लगा है मतलब एक गंटा में 10 लिटर पानी भर रहा है तो 10 गंटा लगेगा लगेगा ना पाइप बी जो है एक गंटा में 5 लिटर पानी भर रहा है और पाइप सी जो है गंटा में 2 लिटर पानी भर रहा है अब तीनों के एक साथ खोलेंगे तो एक गंटा में 17 लिटर पानी भर रहेगा कि नहीं भरेगा सत्रा लिटर पानी भर गया एक घंटा में तो कितना घंटा के लिए खोला गया था स्टार्टिंग में दो घंटा तक ना तब ना जाकर कि किसी को बंद किये तो सत्रा लिटर को अगर दो घंटा तक चलाएंगे तो 34 लिटर तक पानी भरेगा कि नहीं भरेगा तो 34 लिटर पानी भर गया बच गया कितना च्छे और यहां पर बच गया आपका 66 something मतलब 66 लिटर पानी बच गया अब समझ यह दो घंटे के बाद हम C को बंद कर दियें C को क्या किया बंद किया जाता अब यह C बंद हो गया तो बच गया कितना B और A और B बच गया A और B मिलकर के कितना 1 घंटा में पानी भरते हैं 15 लिटर पानी भरते हैं तो इसको बंद करने के बाद A और B को चालू रखा गया फिर 4 घंटे के बाद मतलब कहीं न कहीं A और B कितना घंटा तक चला होगा 4 घंटा तक चला होगा 1 घंटा में 15 लिटर तो 4 घंटा में कितना लिटर तो 4 घंटा में 60 लिटर मतलब 15 को अगर 4 से गुना करेंगे तो कितना लिटर हो गया 60 लिटर हुआ मतलब 60 लिटर पानी भर दियें तो कितना लिटर का capacity बच गया 6 लिटर का बच गया capacity समझ माया अब 6 लिटर पानी जो है वो क्या बोला है बंद कर दिये जाता है, B को बंद कर दिये ओसे इस टंकी को नल A दुआरा अकेले भरा जाता है यहाँ पे दिखिएगा नल A जो है एक घंटा में 10 अंड़ पानी भर रहा है और आपके पास पानी कितने भरना बाकी है 6 अंड़ेद पानी भरना बाकी है तो छे लिटर बच गया तो दस लिटर अब क्या बोला यहां पे देखीगा तो नल ए द्वारा कार का कितना प्रतिसत किया गया मतलब यह टोटल काम का कितना परसेंट काम किया गया यहां पे वो पूछा है मतलब यहां पे समझे यह जो 6 लिटर है कौन भर रहा है यह भर रहा है न 10 लिटर से इस काम का तो 6 लिटर भर रहा है यहां पे तो इसको अगर हम कर लेते हैं यहां पे समझेगा कि 6 बटा 10 दिया हुआ है ठीक है तो 6 बटा 10 कितना समय लगेगा ठीक है या तो फिर 6 लिटर ज बन सकता है वो पुछा है तो कहने का मतलब यह हुआ कि वर्ट परसेंट वर्क डण बाई टाइप ए तो वर्ट परसेंट अब समझे थोड़ा सा यहां पे यहां से यहां तक आते आते वो भरा होगा कहीं न कहीं टूटल चार अर्दू छे घंटा तक छे घंटा तक भरा होगा ना तो छे घंटा तक भरा तो छे घंटा तक कितना पानी भर सकता है यह साट लिटर पानी भर सकता है कि नहीं भर सकता है बताएगा एक घंटा में दस लिटर टेक है तो दस लिटर यह पानी भरा तो घंटा में 20 लिटर अगला चार घंटा में कितना लिटर पानी भरेगा कि नहीं भरेगा तो 20-30 कितना गए 60 हो गया 60 लिटर रुख हो गया 60 लिटर पानी अके लिए भर दिया बच गया कितना तो बच गया 40 लिटर तो 40 लिटर में 6 लिटर और भर दिया वो कुन भरेगा तो साट लिटर प्लस छे लिटर यहीं न भरेगा तो कितना लिटर पानी भर दिया चियालिस लिटर पानी भर दिया है कितना में तो भर दिया आपका सौ में ठीक है तो चियाल सट बटा हंडेड इंटू हंडेड करेंगे तो आपका 66% आएगा 66% आता इसमी 66% I think option कहीं गलत दिया हुआ है इसलिए क्योंकि नल ए दुआरा जो है कारी का कितना परतीसद कारी का कितना परतीसद भाग मतब परतीसद किया गया है तो टोटल यह जो काम करता है 66 लिटर पानी भरता है एक कितना लिटर पानी भरा है 46 लिटर पानी भर दिया कितना में से 100 लिटर में से तो कितना काम किया हूँ वही पूछा है तो 66 लिटर पानी किया है 100 लिटर में से तो यह आपका 66% होना चाहिए था तो यह आपका कितना देगा 66% कहीं ना कहीं इसमें typing mistake हुआ हुआ देख लेंगे अगला question में बता देंगे ठीक है आज के लिए तर नहीं तब तक के लिए मिलते हैं हम लोग next class में और हाँ चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा अगर वीडियो पसंद आया तो share भी जरूर कर देजेगा ताकि और लोगों तक पहुंच सके ठीक ह और हाँ यह जो batch हम लोग लाने वाले हैं प्रहार batch वो आपको online ही चलेगा ठीक है वो आपको ID और password दे दिया जाएगा जिनको ज़रूरी है जादा नहीं है 200 रुपिया है मात्र 200 रुपिया माप इस batch को खरीज सकते हैं ठीक है तो तब तक के लिए बने रहिए बेल आइकन क को दबा के रखिए ठीक है सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि अगला आने वाला जो भी वीडियो होगा आपको आप तक असानी से पहुंच सके ठीक है तब तक के लिए धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जय जोहार ठीक है ठेंक्यू